उदरकाशी के सिलकारा टनल के आद अंदर तेरवाद दिन हैं 41 मजदूर फसे हुए आज दोपर तक निकलने की सभावना जताई जा रही है टनल में ड्रिलिंग कर रही ओगर मशीन का प्लाटफॉर्म कल टूटा था 50 मीटर की ड्रिलिंग के बाद ड्रिलिंग के काम को रोखना पड़ा टनल में ओगर मशीन के प्लाटफॉर्म को रिपेर कर लिया गया है महज़ 10 मीटर की ड्रिलिंग अभी बाकी है ओगा मशीन के रास्ते में आए डेड़ इंच मोटे स्पाइरल लोहे के पाइप पोहँचाया गया जल्द ही ड्रिलिंग का काम शुरू किया जाएगा उतरकाशी सुरंग में फसे श्रमिकों के लिए सुभा बनाया गया खाना कई बोतलों में पैक्ट करके भीचा गया यह उपरेशन यूदि की तरह है समय सीमा नहीं बाढ़ सकते हैं उतरकाशी टनल रेस्क्यू उपरेशन पर एंजिये में ने बयान दिया प्रेस्की ऑपरेशन का केंद्रे मंत्री वीके सिंग और मुख्य मंत्री पुशकर सिंग्धामी ने समीक्षा की टैनल के अंदर जाकर जाय सालिया उजयन के महा काल इश्वर मंदर में विशेश पूजा की गई और तरकाशी में सुरंग के अंदर फसे मजदूरों की सुरक्षा के लिए की गई प्राथना सुरक्षा बलो ने अब तक लशकर रहताइबा के दो आतंकवादियों को धेर किया शहीद कैप्टन M.B. प्रांजल का पार्थिव शरी राज मंगलूरू लाया जाएगा मंगलूरू के रहने वाले कैप्टन प्रांजल को दी जाएगी श्रधान जली रजारों में आतंकवादियों से मुडभेर में जान गवाने वाले पांच जवानों को दी गई शृधान जली जवानों ने शहादत को किया सलाम इसराइल हमास के बीच आज से चार दिन की सीसफायर लागू कतर के प्रवक्ता ने किया एलान कतर के प्रवक्ता के मताबिक हमास ने सौपी रहा किये जाने वाले बंधकों के नामों की लिस्ट आज दुपहर तक 13 महिला और बच्चों समेट पहला गूरूप किया जाएगा रहा सीस फायर के समझाते के मताबिक इसराइल 49 फिलिस्तिनी कैदियों को करेगा रिहा और एक बंधक के बदले तीन फिलिस्तिनी रिहा किया जाएंगे हमास थाइलन्ड के 23 बंधकों की बिना शर्त रिहाई के लिए तयार इरान की मध्यस्तता के बाद हमास हुआ तयार इसराइल हमास जंग का आज 48 वा दिन गाजा पट्टी में अब तक करीब 13,300 फिलिस्तिनियों की मौत हुई इसराइली सेना ने गाजा के शाती रिफ्यूजी कैम्प पर की कारवाई हमास के कई टिकानों और इंफरस्ट्रक्चिर्स को तबहा किया इसराइली सेना ने रिफ्यूजी कैम्प पर रेट का वीडियो भी रेलीज किया है आमने सामने की फारिंग करते नजर आ रहे हैं इसराइली सैनिक इस्राइली सेना ने रेड के दौरान भारी मात्रा में हतियार जब्त किये, हमास के ठिकानों से पट्रोल से भरी बोतले भी बरामद हुई केरल कॉंग्रिस ने फिलिस्तीन के समर्थन में एक जुटता दिखाई, इस्राइल हमलों का विरोध किया केंदरी ग्रह मंत्री अमिश्या का आज तिलिंगाना दोरा निजामाबाद में दोपेर साड़े बारा बज़े जनसभा को संबोधित करेंगे अमिश्या आज तीन विधान सभा में करेंगे रोडशो, राजींदर नगर, सेरी, लिंगम, पली और अमर पेट में करेंगे वोट अपी बीजेपी अंतिक जेपी नड़ा आज दोपेर हुजूरा नगर विधान सभा में जनसभा को संबोधित करेंगे, सिकंदराबाद और मुशिदाबाद में करेंगे रोडशो पुलिस वालों को धमकाने पर अग्बर उद्दीन ने दीसफाई कहा कि मेरे बयान को गलत तरीके से पेश किया गया पुरे देश में परिवारवाद के खिलाफ लड़ाई लड़ रही है बीजेपी तेलंगाना में जेपी नड़ा का बयार प्रिवारवाद बाले आरोफो पर बोले टी एस सिंग देव पूछा कि आमिश्या अपने बेटे के बीसी स्याई में होने पर क्या कहेंगे चुनाव आयोग ने राहूल गांधी को नोचस भेजा पीएम पर आपत्ती जनक कर टिपड़ी करने पर 25 नवंबर तक जवाब मांगा दिली में आज चुनाव आयोग के सामने न्सिपी के दोनों गुचों की सुनवाई दुपहर 12 बजी होगी सुनवाई देवगड़वे कॉंग्रेस पर बड़से पीएम मूधी कहा राजस्तान को दंगो ब्रष्टाचार और पेपर लीक में नंबर बनाया पीएम ने फिर की भविश्यवानी तीन दिसम्मर को बने की बीजेपी की सरकार गैलो सरकार के अच्छे कामों को आगे बढ़ाने की कोशिश राजस्तान में कॉंग्रेस के पोस्टर्स पर पीएम का तंज खडगे का कहीं फोटो नहीं गहलोत और शाही परिवार के लोग ही दिख रहे हैं राजस्तान के धौलपुर में सीएम योगी की रैली कहा की कॉंग्रेस ने राम क्रिशन के वजूद पर सवाल उठाया था ये सनातन धर्म मानने वालों का सबसे बड़ा पमान सीएम योगी ने कहा उत्तरप्रदेश में डबल इंजन की सरकार में बन रहा राम मंदिर 22 जनवरी की तारीख टाय हो गई है राजस्तान के चितोरगर में ग्रह मंत्री अमिश्या ने किया रोडशो बीजेपी की जीत की भरे उनकार अमिश्या ने कहा परिवारवाद, भरष्टाचार, तुष्टी करण, गेहलोट सरकार की पहचान, महिलाओं और आदिवासियों पर हुआ अत्याचार अमिश्या ने लाल डायरी को बताया, भरष्टाचार के प्रतीक कहा कि जनता जादुगर बनकर कॉंग्रस हो गायब कर देगी सीम गैलोट को भरोसा, कहा राजस्तान की जनता हमारे साथ बीजेपी ने लोगों को बरगलाया कॉंग्रिस की साथ गैलोट की जीत रही पवन खेडा, बोले बीजेपी की कहीं चर्चा नहीं बीजेपी ने इस बार सीम फेस का क्यों नहीं किया आयलान, सचिन पाइलेट ने पूछा सवाल राजस्तान के लोग बीजेपी के बहे कावे में नहीं आएंगे, चतीस गड़ की सियम भुपेश पगेल का बयान जारखन के मुख्यमंत्री हेमन सुरेन ने पांच राज्यों में विदान सबा चिनावों पर कहा चिनाव हो या खेल का मैदान दोनों बराबर है हिमन सुरेन बोले जिसने जितनी महनत की है उसी के हिसाब से नतीजे आने चाहिए नागपूर पहुँचे जारखन के मुख्यमंत्री ने कहा चाईबासा में हुए आईजी ब्लास्ट का दुख बोलु जवानों पर हमें गर्भ है सीम योगी आदितनात आज आयोध्या में बड़ा भक्त माल मंदिर में राम सीता को पहनाएंगे सोने का मुकट एक स्वान चछत्र भी करेंगा रपित सीम योगी बड़ा भक्त माल मंदिर के पीठा धीश्च्वर रहे राम शरण दास की उन्चासफी पुनेति थी पर आयोध्युत कारिक्रम में करेंगे शिरकर राम लल्ला और हनुमान गड़ी में भी करेंगे दर्शन पूज़ट आयोध्या में देवो थान एकादशी पर दिखा शांदार नजारा, साउंड और लेजर शो का किया गया आयोज़ट मन्थुरा और ब्रज विकास में दूर नहीं रहेंगे, प्यम मोधी बोले यहां वही आता है जिसे कानहा बुलाते हैं मतुरा में सीम योगी ने किया राम मंदिर का जिकर पीम के नेतरतों में आज भवे मंदिर बन रहा है, मतुरा वरंदावन का भी विकास हो रहा है फिल्म अभी नेतरी हेमा मालिनी ने नृत्य नाटिका प्रस्तुत की, पीम मोधी और सीम योगी दौरान मौजूद रहे इगास उत्सव में पहुंचे गाएक जुबिन नौट्याल स्वामी, चिदानन्द सरस्वती और गीतकार प्रसून जोशी भी ने भी शिर्कत की केरल के गवर्नर आरफ मौमत खान ने हलाल उत्पाद बैन को ठहराया जायस कहा हलाल खाने पर प्रतिबंध नहीं उत्पादों पर शब्द का गलत इस्तिमाल रोका है अलाल सर्टिफिकेशन के नाम पर मार्केट का हो रहा है इसलामी करन केंदरे मंत्री गिरीरा सिंग का निशाना एक्टर प्रकाश राज सौ करोड के पूंजी, घोटाले और धोखा धड़ी मामले में फसे, मनी लॉन्रिंग केस में एडी ने समन जारी किया इरी ने प्रकाश राज को प्रनव ज्विलर्स मनी लॉन्रिंग केस में भी तलब किया है, चन्ने की एडी ऑफिस में दस दिन के अंदर पेश होने को कहा है महुआ मोहित्रा केस के बाद बदला नियम, लोगसभा सचिवाले का निर्देश सिर्फ सांसद ही कर सकेंगे ओनलाइन सवाल समिट निशिगा अंदूबे ने संसद की गुपनियता को लेकर किया पोस्ट कहा कि महुआ मोहित्रा का केस चूरी और सीना जोरी का उधारन है अरकेपूरा में 422 जबकि आनन्द विहार में प्रदूशन कस्तर 407 दिली से सचे इलाकों में भी प्रदूशन कस्तर 300 के पार नॉइडा का एक्यूआई 343 जबकि ग्रिटर नॉइडा का 341 कश्मीर में समय से पहले सर्दी ने दी दस्तक शोफिया में पारा माइनस 3.3 डिगरी सेल्शियस तक लुड़का शिनागर में दशमलव 8 डिगरी तापमान दर्ज किया गया मौसम विभाग की बच्चों और बुज़ूर्गों को बिना मास बाहर नहीं निकलने की नसियत प्राइमारी कक्षाओं में किया जा सकता है बंद तमिलनाट के चिंगल पट्टू में हुए बारिश शाम जन जीवन बारिश के वज़ह से हुआ प्रभावित गदा बनाने वाली फैक्टरी में बीचन आग लगी दूर से नजर आई आग की लप्टें आग की सूचना मिलते हैं मौके पर पहुँची फायर विगेट की टीम घंटों शक्यत के बाद घाबू पाया गदा फैक्टरी में किसी के हताहत होने की खबर नहीं हाला की आग लगने के कारणों की जांच जारी तिलंगारा में चुनाओं से पहले हधरबाद में पुलिस के हाथ लगी बड़ी कामियाबी गाची वाला इलाखिये में एक कार्ट से पांच करोड रुपेज बरामत पुलिस ने बेनामी कैश इंकम टाक्स विभाग को सौफा कार और कैश के मालिक की अभी तक कोई जानकारी नहीं पुलिस जांच में जुटे दिलिगा आईजिया एरपोर्ट पर कस्टेम विभाग की कारवाई 98 लाक रुपे की कीमत का गोल पेस्ट बरामत किया करनाटक से तमिलनाडू के होसूर के जंगल में आये 30 से जादा जंगली हाथी आसपास के गाउं के लोगों में देहिशन बरुबभाग ने 10 से जादा गाउं के लोगों को 70 क्रैने के लिका है जंगली हाथियों से सामधा नहीं की बात सेशेल्स के विदेश मंतरी से मिले डॉक्टर एजजय शंकर दोनों देशों के भी दिपक्षे मुद्धों पर बात जब आज़ादी के सौ वर्ष मनाएंगे तब भारत के अधवस्ता पैंथी स्टेलेन की हो जाएगी केंदरे मंतरी प्यूश गोईल का बयान डीप फेक को लेकर केंदर सरकाल अलर्ट अश्विनी वैशनव ते सोचल मीडिया प्लाटफॉर्म के साथ की बैचर डीप फेक को लोगतंत्र के लिए बताया निया खतरा आईटी मिनिस्टर बोले समस्या से निजात पाने के लिए सरकाल लाएगी निया कानूर डीप फेक की समस्या गंभीर इसे लेकर उठाने होंगे कदम कॉंग्रिस सांसत मनीश तिवारी का बयान नेपाल में फिर उटी राज तंदर को बहल करने की माँग पूरवर राजा के हजारों समर्थकों ने काटमानू के सडगों पर पर प्रदर्शन कारियों ने पूरवर राजा ग्यानी इंदर के समर्थन में नारेबाजी की पुलिस के रोकने पर जंडे लेकर शेहर के दीज घुसने की कोशिश की पुलिस से प्रदर्शनकारियों की लाट जेचार जब हीर को तीतर बितर करने के लिए आसुगेस के गोले दागे के वाटर कैनन का भी इस्तवाल हुआ पुलिस के बल प्रयोग में कुछ प्रदर्शनकारी घायल हुए प्रशासने शेहर की एहम जगाहों पर प्रदर्शन को बैन किया दक्षिनी यूक्रेन के खेरसों में एक गाउँ पर रूस का अटाएक तब करीब पांच लोगों की मौत रूसी रॉकेट अटाएक में साट्री आईशी और कारोबारी इमारतें तभा हुई रूस में क्लस्टर बंब से किया हमला दक्षिनी यूक्रेन में एक रूसी पत्रकार की भी जान गई रूस के कबजे वाले इलाके में हुए ड्रोन अटाएक में जान रूसी मीडिया के मताविक पत्रकार रॉपोर्टिंग के सिलसले में खुले मैदान में था ज्रोन अटाएक का शिकार हुआ अमेरिका की इंडियाना में एक छोटा विमान क्राश हुआ हाथसे में पाइलिट की मौत हुई भारत ने ऑस्ट्रेलिया को पांच मैचों की टी-ट्वेंटी सीरीज के पहले मुकाबले में दो विकेट से हराया सीजन में एक शोने की बनाई पड़ा अस्ट्रेलिया ने पहले बैटिंग करते हुए 209 रन का टारगेट दिया तब हाथी टीम ने आखरी उवर में दर्ज की जीत बारतिय टीम ने टी-20 इंट्रनाशनल में सबसे बड़ा रन चेस किया सबसे ज्यादा दोसों से ज्यादा रन चेस करने का रिकॉर्ड बनाया सारा मुल्च डेसिंग रूम में छोड़ दिया ऑस्ट्रेलिया पुर जीत के बाद इशान किशन ने कहा हमने बेस्ट परफॉर्म किया रिंकुसिंग की ब्यून होने तारीफ की भारत की जीत पर फैंस ने जशन मनाया इंडिया इंडिया के लगाए नारे ते रंगा भी लहराया विशागा पटनम में टी 20 में ऑस्ट्रेलिया की हार पर फैंस ने जताए खुशी सूरे कुमारी यादव की जम कर तारीफ की राहुल गांधी की पनाथी वाले बयान पर महमँद शामी ने दिया बयान कहा कॉंट्रोवर्सी वाले सवाल समझ में नहीं आते वर्ल MAYOR चयम में वियाई-पी मुव्मेंट का नहीं था कोई दबाओ शामी ने दिया जवाब टेस्ट क्रिकेट नहीं खेला है, कम समय में तयार होना बड़ी चुनाथी जमू कश्मीर के पुंच में बॉक्सिंग चैंपिंशिप का आयोजन, कई जिलों की टीमों और खिलाडियों ने लिया हिस्सा बॉक्सिंग में पुंच के लड़के ओवर ओल चैंपिंट रहे, रामबन की लड़के रही अंपल रनवीर कपूर और रश्मिका मंदाना की आगामी फिल्म, एनिमल का ट्रेलर रिलीज, पिता के प्यार में जानवर बन बैठे बेची की कहान विलन के तोर पर बॉवी देल का खुंखार लूकर रनवीर के पिता के रोल में नज़र आएंगे अनिल कपूर एक दिसमबर को रिलीज होगी अनिमल